सिर्मौर विधान सभाज शेत्र के रिमारी गाउं भास्वा प्रत्याशी के प्रती लोगों का दिखा आक्रोश दस वर्ष से उपेक्षा का शिकार हुआ रिमारी गाउं भास्वा निताओं को ग्रामिडों ने गाउं में नहीं दिया घुसने जनता जनारदन के आक्रोश का वीडियो हो रहा वाइरल रिवा जिले के सर्मौर विधान सभाष शेतर अंतरगत ग्राम रिमारी से एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें भाषपा निताओं के गाओं में प्रचार प्रसार करने के दरान गाओं के युवाओं ने गाड़ी रूप कर गाओं में घुसने से मना कर दिये उनका आरोप है कि बीते दस वर्ष में कोई विकास नहीं हुआ यहां तक के विधायक के साथ-साथ अस्थानिय भाषपा नेता भी कभी गाओं के सुध नहीं लिये जो गाओं के साथ-साथ कुछ जगों को छोड़ कर कहीं विकास नहीं हुआ कई शेतराज भी उपेक्षा का शिकार बने हुए है यह पहला मामला नहीं है इसके पहले अकौरिया गाओं, खटिकान टोला, कोटिहा टोला, खाजा, आदिवासी सहिद कई गाओं के लोगों ने रोड नहीं तो वोट नहीं के नारे लगा चुके हैं जिससे असपष्ट प्रतीत हो रहा है कि नीवर्तमान विधायक के प्रती जनता जनारदन का आक्रोश है जिसका सबसे बड़ा कारण है कि विधायक दिविराज सिंग कुछ लोगों के हाथों की कट पुतली बने रहे और जनता से दूरी बनाए रहे रही बात विकास की तो पूरे सिर्मौर विधान सभा के गाउं में जाकर देखा जा सकता है आपको बताते चलें कि सिर्मौर विधान सभा अंतरगत जवा मुख्याले बीते 10 वर्ष से उपेक्षा का शिकार बना हुआ है इस्थाने विधायक द्वारा सिर्फ आश्वासन दिया जाता रहा लेकिन मांगे पूर्ण नहीं यदि विधायक का योगदान रहा होता तो सभी मांगे पूर्ण हो जाती कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि विकास को लेकर भाजपा प्रत्याशी के प्रती शेतर में जनता का आक्रोश है यदि यही हाल रहा तो इस बार भाजप मुकाबले से बाहर होती नजर आ रही है दखवरदार नियूस से विज़त इवारी के रिपोर्ट